भारत माता की सौर नदी के तट पर बसल पुर्वी और पस्चिमी भारत के जोड़े वाला पुर्णिया के इपावन भूमी के नमन करे छी अहां सब के रुदय से अभिनन्दन करे छी स्वागत करे छी मन पर विराजमान भारतिय जनता पार्टी एवं एंडिये के हमारे एंडिये के हमारे एंडिये के एंडिये कि यां मन पर विराजमान या या भारतिय जनता पार्टी एवं एंडिये के हमारे सभी वरुण या याणिये नेतागान मैं सबके नाम बोलने नहीं पाऊंगा कि इतनी बड़ी सुची है कि भाशन का समय उसी में तला जाएगा क्या सुना ही नहीं देता है क्या तुना ही देता है नहीं वहां समस्या है बारत माता की मैं जय बूलवाता हूं तब तो सुना ही देता है आपको मेरे भाई ये भेनो अब ये मैदान भी छोटा पड़ गया तो अब मैं समझ सकता हूं कि जो यहां दूर दूर है वो मुझे देख भी नहीं पा रहे हैं कि उसके बाद भी मुझे आशिरवात देने के लिए इतनी बड़े संख्या में आये इससे बड़ा जीवन का सवभाग्य क्या होता है कि इस चुनंग में कि जिनके नित्रुत्व में भारतिये जनता पार्टी के उम्मीद्वार आपके आशिरवात के लिए खड़े हैं कसबा से भाजपा के उम्मीद्वार श्री प्रतीप दास बन मन्खी से भाजपा के उम्मीद्वार क्रिष्ण कमार रूशी पूरनिया से भाजपा के उम्मीद्वार विजय खेमका अमोर से भाजपा के उमिद्वार सबाज जफर रुपोली से भाजपा के उमिद्वार परमानन मंडल ताफिक में बसे हैं 22 से RLSP के उमिद्वार अजीजूर रहमान दमदाहा के उमिद्वार सिवसंकर ठाकोर किसन गंज के उमिद्वार स्रिमती स्विटी सी और विशाल संख्या में पधारे हुए मेरे प्यारे भाईयों और बहनों मैं लोगसभा में यहां आया था लेकिन इस बार लगता है कि लोगसभा में जो कसर रह गई उसको बराबर पुरा करने का आपने फैसला कर लिया है मैं खास करके इतनी बड़ी संख्या में माता हैं बहने जो आई है उनको प्रणाम करता हूं लोगों को अजूबा लग रहा है कि बिहार की चुनाव रेलियों में ये इतनी बड़ी मात्रा में माता हैं बहने कैसे आने लगी है अगर जंगल राज के खिलाब सबसे ज़्यादा किसी का गुसा होता है तो माता वो बहनों का होता है क्योंकि जंगल राज के करण जो परिशानी आती है जो गुन्दा गिर्दी होती है जो असलामती होती है वो सारी मुसीबते माताओं बहनों को जेलनी पड़ती है और इसलिए जब से जंगल राज का डर सताने लगा है बिहार की माताओं बहनों का गुसा आसमान पे पहुंच रहा है असमान पे पहुंच रहा है अरिस्तुना में भी नजर आया है शांती के लिए सुरक्षा के लिए बच्चों की जिंदगी के लिए माताओं बहने बिहार में एक अच्छी सरकार बनाना चाहती है जो उनके बच्चों का भविश्य बदले उनके बुढ़ापे की चिंता कर पाएं बच्चे ऐसी स्थिती पैदा करनी चाहती है मैं माताओं बहनों को विश्वाद दिलाता हूं हम आपके सपनों को पूरा करेंगे माताओं बहने आपके सपनों को पूरा करेंगे भाईयों बहनों चुनाओं मैं चुनाओं मैं जो सरकार में बैटे होते हैं, उनकी जिम्मेवारी होती है, अपने काम का हिसाब देने की पंदरा साल तक लालू जी ने राज किया, दस साल तक छोटे भाई ने राज किया 25 साल तक इन्हों ने सरकार चलाई, 25 साल, 25 साल कोई कम समय होता है क्या भाई? 25 साल कोई कम समय होता है क्या? मेरी सरकार तो अभी 25 महिने नहीं हुए हैं, और ये लोग मेरा हिसाब मांग रहे हैं खुद का 25 साल का हिसाब देने को तयार नहीं और दिन रात पूरे चुनाव अभियान में बिहार का क्या करना है, इस पर कुछ बताते हैं क्या? बिहार में नवजवानों के लिए क्या करेंगे वो बताते हैं क्या? बिहार में माताओ बेहनों की बलाई के लिए क्या करेंगे बताते हैं क्या? बिहार में बिजली का बह बोलते हैं क्या बह बोलते हैं क्ये लोग? उनको डर लगता है नितिज बाबू को तो अगर मुझे बिजली की बात निकल गई तो लोग याद करेंगे सिमान नितिज बाबू आपने 2010 में तो बिजली की बाते कही थी आप 2010 में भी आके कहके गए थे कि मुझे चुनकर के बिठाईए मैं घर घर बिजली पहुचाऊंगा और ये भी कहा था कि अगर मैं बिजली नहीं पहुचा सकता हूँ तो मैं 2015 में वोट मांगने के लिए नहीं आऊंगा ऐसा बादा किया था ना बिजली नहीं तो वोट नहीं ऐसा उन्होंने कहा था नहीं कहा था उन्होंने कहा था मैं वोट मांगने के लिए नहीं आऊंगा बिजली आई मुझे बताऊने बिजली आई भाई जरा बाता है बेहने बिजली आई क्या और वो आ गए कि नहीं आ गए वो आगे गए कि नहीं आ गए उन्होंने वादा तोड़ा के नहीं तोड़ा आपसे दोखा किया के नहीं किया अरे जो जनता से दोखा कर सकते हैं उन पर कोई भरोसा कर सकता है क्या जनता भली होती है एक बार भरोसा कर देती है नितिस बाबो अब वो दिन चले गए अब बिहार आप पर भरोसा नहीं कर सकता बिहार भरोसा नहीं कर सकता वो तो जंगल राज का भैंकर त्रास था अब फरन का उद्योग चलता था सुक्चैन की जिन्दगी सबाब तो हो चुकी थी लोग जो भी मले उसके सहारे से जीना चाहते थे उस दिन आप मिल गए तो लोगों ने आपकी उंगली पकड़ ली क्योंकि जंगल राज से बचने के लिए लोग रास्ता खोते थे और नितिज बाबु आप नसीब बाले थे कि अतल बिहारी बादपाई ने आपके कंदों पे हाथ रखा था और ये जनता जनारदन को अतल बिहारी बादपाई पे भरोसा था अतल बिहारी बादपाई पे भरोसा था और इसलिए लोगों ने आपको पसंद किया अब अतल जी के आशिरवाद आपको नहीं है अब बिहार आपको कभी स्विकार नहीं करेगा ये मान के चलो भाई यो बेहनो पूरे चुनाव में न पचीश साल के अपने काम का हिसाब दे रहे है न आगे क्या काम करना चाहते हैं वो बताते है वो दिन रात यहीं कहते हैं मोदी बिहार क्यों आते हैं क्या बिहार आना गुना है क्या उंको ड़र क्यो लगता है भाई नना इतना डर क्यों लगता है जी क्यों परिशान हो क्यों आपके सारे कच्छे चिछे खुल जा रहे हैं इसनले डर लगुए आपका हिसाब मांग रहा है अरे मोधी छोड़ो बिहार का हर बच्चा आपका हिसाब मांग रहा है हर नौधमान हिसाब मांग रहा है हर माता बहने आपका हिसाब मांग रही है और आप मोधी को डर दिखा रहे हो मोधी आएगा तो ऐसा होगा मोधी आएगा तो वैसा होगा ये खेल आपके कई वर्सों से खेले है उसके बावजुद भी बिहार की जंता ने हमें गले लगाया है बिहार ने मुझे आशिरवाद दिये है और आज दिल्ली मैं बैठा हूँ ये बिहार के लोगों के आशिरवाद के कारण बैठा हूँ भाई यो बहनों बिहार का हाल खराब है कि नहीं है, बिजली है क्या, सडक है क्या, पानी है क्या, रोजगार है क्या, सिक्षा है क्या, बिमारों के लिए दबाई है क्या, डॉक्टर है क्या, सलामती है क्या, सुरक्षा है क्या, चैन की जिन्दगी है क्या, यह 25 साल के बाद का परणाम है 25 साल के बाद का परणाम कुछ नहीं दे पाएं लोग और इसलिए भाईय भनो वो अपने काम का हिसाब नहीं दे रहें और मेडम सोनिया जी अरे आपने तो 35 साल राज किया 35 साल आज 2 नवंबर है 1984 का 2 नवंबर याद करो 1984 का इंद्रा गांदी जी की हत्या के दूसरा दिन तीसरा दिन चोथा दिन दिल्ली में हिंदुस्तान में शीखों का कटले आम चल रहा था कटले आम किया जा रहा था कॉंग्रेस पार्टी पर गंबीर आरोप लगे थे कॉंग्रेस के नेताओं पर गंबीर आरोप लगे थे और आज उसी दो नमंबर को कॉंग्रेस पार्टी टॉलरंस पर भाशन देने लगी है अरे डूब मरो डूब मरो आपको शोभा नहीं देता है अभी भी उन सिखों के परिवारों के आंसू पोंचे नहीं गए है अभी भी उस यातनाओं से जीने वाले लोगों को लोग कैसे भुला सकते हैं भाईयों और आप आप में ड्रामा बाजी कर रहा हूं और बिहार में नितिज बाबू लालो जी आपकी क्या मजबूरी थी आप तो दोनों कॉंग्रेस के खिलाब लड़ते रहे हो चालीस सिटे दे दी चालीस सिटे लेकिन इस चुनाव में मुझे लालो जी नितिज की जी की कोई भी मजबूरी रही होगी लेकिन एक बात के लिए तो मुझे उनका धन्यवाद करना है सारवजनिक रूप से धन्यवाद करना है आपको अस्चरे होगा कि चुनाव चल रहे हैं और मोदी जी सारवजनिक रूप से लालो जी और नितिज जी का धन्यवाद कर रहे हैं धन्यवाद इसलिए करना है इस चुनाव में लालू जी नितिज जी ने हमें चालिस बैठके बिना चुनावती को दे दी हमारे जेब में क्योंकि चालिस सिटों पर कॉंग्रेस को लड़ा रहे हैं जिस कॉंग्रेस का नामों निशान नहीं है बिहार में वो चालिस सिटे तो हमें सोने की ठाली में मिल गई हैं हम मुझे बताइए उनकी मजबूरी कुछ भी रही हो लेकिन अगर चुनाव के पहले ही हमें चालिस सिटे मिल जाए तो मुझे उनको धन्यवाद करना चाहिए तो चालिस सिटों के लिए लालू जी नितिज जी का धन्यवाद और बाकी सिटों के लिए मेरे बिहार के भाई और बहनों का धन्यवाद जो हमें दो तिहाई बहुमत देने वाले आप देखिए कभी किसी ने सोचा था कि जहां नक्सलबाद की बाते होती हो बंबंदू को पिस्तोल की धंकिया चलती हो वहाँ बिहार के लोग परिवर्तन के लिए इतनी बड़ी मात्रा में मतदान करने के लिए आए और पहले चरन से दूसरा चरन ज्यादा दूसरे चरन से तीसरा चरन ज्यादा तीसरे चरन से चोथा चरन ज्यादा अर अब बारी है पांचवे चरन के सारे मतदान का विक्रम तोड़ोगे गरी तोड़ोगे पुराने सारे विक्रम तोड़ोगे गरी तोड़ोगे बिहार के चारों चरण के मतदान से आप आगे निकल जाओगे निकल जाओगे और इसलिए मेरे भाईयों बहनों मेरा आपसे आगर है पांच तारीकों पांच वाच चरान और सबसे ज़्यादा मतदान यह पुर्णिया करके दिखाए मेरे भाईयों बहनों अब आठ तारीकों नतीज आने वाला है यह नितिज बाबू लालू जी अब छे दिन बचे हैं आपको जितना खेल खेलना है खेल लो छे तारीकों यह जनता हिसाब चुकता कर देने वाली है आठ तारीकों आठ तारीकों बिहार के नतीजे आने वाले है चारों तरफ देश दिवाली मनाने वाला है और बिहार दो दो दिवाली मनाने वाला है दो दो दिवाली हमने एक लाख पचीस हजार करोड रुपियों का पैकेज गोशित किया और चालीस हजार करोड पूरानी सरकारों के कांगजों में लखे पड़े थे दिये नहीं थे ऐसे लिखे रखा था हमारी जिम्मेवारी नहीं थी लेकिन चुकी बिहार के पती हमारा प्यार है बिहार के लिए हमें कुछ करना है इसलिए हमने कहा हमारी योजणा के एक लाख पचीस जार करोड तो देंगे लेकिन पुराने जूठे बादे करकर के जो चीज़े छोड़ी गई है अरे उसको भी हम पुरा करेंगे अगर करना है तो बिहार के लिए करना है हमारे बिहार के लिए करना है और इसलिए भाईयो इस चुनाव में इस चुनाव में हम विकास के लिए वोट मांग रहें एक लाग 65,000 करोड का पैकेज बिहार का भाग के बदलने की ताकत रखता है भाईयो और इसलिए हमें आपकी मदद चाहिए मुझे बताईए भाईया अगर छोटे से गड़े में कीचण में अगर स्कूटर फस गया हो तो दो-चार लोग धक्का मार करके स्कूटर को बाहर निकाल सकते हैं गा नहीं निकाल सकते हैं निकल जाता है ना छोटा गड़्रा हो कीचण में फसा स्कूटर हो तो दो लोग भी धक्का मारे तो निकल जाता है ना लेकिन अगर स्कूटर कुवे में गिरा हो तो दो-चार लोग धक्का मार करके निकाल सकते हैं क्या उसको निकालने के लिए रसी बांथ कर टैक्टर से बांथ करके खिंचना पड़ता है ने खिंचना पड़ता है तेक्टर लगना अब लगता है ना यह हमारा बिहार ऐसे गड़े में डाला है इसको निकालने के लिए दो-दो एंजीन की जरूर है दो-दो एंजीन की दो-एंजीन के बिना यह इतने बड़े गड़े मैं से बिहार बहार नहीं निकल सकता है और इसलिए एक एंजीन बिहार में जो सरकार नहीं बनेगी वो और दूसरा एंजीन दिल्ली में जो मेरी सरकार आपने बना ही है वो यह दो-दो एंजीन लगेगे एक पटना का एक दिल्ली का तब जाकर के बिहार बहार निकलेगा और इसलिए भाईयो बहनो मेरे अकेले की महनत काम नहीं आएगी अकेले पटना की महनत भी काम नहीं आएगी पटना और दिल्ली दोनों की ताकत लगेगी ये बिहार देखते ही देखते गड़े मैं से बहार आ जायेगा भाई योग गड़े मैं से बहारा आ जायेगा इस चुनाओं में इस चुनाओं में भाई। भेहनो मैं विकास के लिए वोट मांग रहा हूँ जंबाने एक लाग 65.000 करोड रुपे की बात कही है आपके इस पुर्णिया में मैंने बादा किया है हमारी सरकार 24 गंटे बिजली पहुंचाएगी 24 गंटे सातों दिवस बिजली पहुंचाएगी और इसके लिए करीब सबाद 200 करोड रुपया अल्रेडी दे दिये है सबाद 200 करोड रुपया हम दे चुके हैं भाईयो बैनो आने वाले दिनों में नेशनल हाइवे 107, महेशुगाट, सहरसा, पूर्या इस सेक्शन पर टू लेनिंग के लिए पेवड सोल्डर के साथ एक हजार करोड रुपया लगाया जाएगा, एक हजार करोड रुपया पूर्णिया में LPG प्लांट के अप्गरडेशन के लिए करोड रुपयों की लागत लगाई जा रही है पूर्णिया एरपोर्ट के सिविल एंकलेव डवलप्मेंट के लिए डेर सो करोड रुपया लगाने का पासला किया है भायों भनो सूची बड़ी लंबी है मैं लंबी सूची पढ़ नहीं रहाओं लेकिन हमारे दिमाग में एक ही काम है विकास बिहार मैं आप लोगों के लिए मेरा तीन सुत्री कारकम है आपके लिए एक है पढ़ाई दूसरा है कमाई तीसरा है दबाई बिहार के गरीब से गरीबालक को कि अच्छे से अच्छी सस्ते से सस्ती सिक्षा मिल्नी चाहिक ने मिल्नी चाहिए कर दोकिघन कने चाहिए माता है बैने आप अपने बेटों को बेटियों को पढ़ाना चाहते हो नहीं चाहते हो लेकिन बिहार में पढ़ाई के लिए इतनी हालत खराब है कि गरीम माबाप भी जमीन गिर्वी मुख करके बच्चों को पिढ़ाई के लिए बाहर बेचते हैं जमीन गिर्वी रखने के लिए मजबूर हो जाते हैं ये ये बिमारी जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए इसलिए मेरे भाईयों बेहनों मेरा संकल्प है बिहार के बच्चों को अच्छी पढ़ाई सस्ती पढ़ाई गरीब से गरीब बच्चे को सिच्छा मिले कि दूसरा मेरा सपना है कमाई आज बिहार में रोजगार के लिए बिहार छोड़के जाना पड़ता कि नहीं जाना पड़ता है बुडे माबाप को छोड़ना पड़ता है नहीं पड़ना है दिल्ली मुंबई की जुगी जोपड़ी में जिन्गी गुजारनी पड़ती कि नहीं गुजारनी पड़ती कि आप बिहार के नवजवान को बिहार में रोजगार मिलना चाहिए और इसलिए भाईयो बैना मेरा दूसरा संकल्ब है कमाई बिहार के नवजवान को बिहार में ही कमाई का अउसर मिलना चाहिए और तीसरा मेरा सपना है दवाई बुढ़े माबाब बुजूर्गों को दवाई मिलनी चाहिए गो नहीं मिलनी चाहिए दवा खाना होना चाहिए डॉक्टर होना चाहिए और इसलिए मेरे भाईयो बेहनों आपके लिए पढ़ाई कमाई और दबाई और बिहार राज्य के लिए तीन काम बिजली पानी सड़क बिजली आएगी तो कार खाने लगेंगे बिजली आएगी तो कार खाने लगेंगे तो रोजगार मिलेगा और इसलिए भाईयो बेहनों अच्छी सिक्षा के लिए बिजली चाहिए अच्छे जीवन के लिए बिजली चाहिए अच्छे रोजगार के लिए बिजली चाहिए और मेरी सरकार आपको बिजली देना चाहती है दूसरा है पानी भाईयो बेहनों बिहार की दो ताकत ऐसी है जिसका सवभाग्या हिंदुस्तान के और राज्यों को नहीं मिला है जो बिहार को मिला है बिहार को जो सवभाग्य मिला है ऐसा सवभाग्या और राज्यों को नहीं मिला है वो बिहार की दो ताकते हैं, एक है बिहार का पानी और दूसरा बिहार की जवानी, ये बिहार का पानी और बिहार की जवानी, नसरी बिहार का हिंदुस्तान का भाग्य बदल सकती है, हिंदुस्तान का भाग्य बदल सकती है। अगर पानी किसान को बिला, तो वो मिट्टी में से सोना पादा कर सकता है, मिट्टी में से सोना पादा कर सकता है, और इसलिए मेरे भाईयों बैंडो, हमें दूसरा हमारा संकल्ब राज्य के लिए है पानी पहुचाना, पीने का पानी पहुचे, किसान को खेत में पानी पहु एक गाउं दूसरे गाउं से जुड़ जाए गाउं तैसिल से जुड़ जाए तैसिल जिले से जुड़ जाए जिला राज्य से जुड़ जाए और राज्य दिल्ली से जुड़ जाए ऐसा नेटवर्क बनाना है ताकि बिहार का सीधा सीधा संबाद विकास की और चल पड़े इन कामों को ले करके मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ और इसके लिए मेरे भाईयों बेहनों मुझे आप क्या सिर्वात चाहिए पांच तारिक को मतदान है आप लोग आज यहां से जाएंगे कल साम को प्रचार पुरा हो जाएगा आप सब दस-दस परिवार का जिम्मा ले ल समपर करोगे दस-दस परिवारों से बीजेपी एंडिये को वोट कराओगे दोनों मुठी हाथ उपर करके मुझे बताहिए कराओगे सब के सब हावावा शाबाज चारत तरफ जोम और जुस्सा दिख रहा है भाईयों मेरे साथ मेरे साथ सब लोग बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की सिर्शनाओे खिर्फ नहीं अर्फ बारत माता की